हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी का POSTAL LEARNING POINT में स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं DARPAN App से विड्रॉल कैसे किया जाता है। तो सबसे पहले लॉगिन करने पर यूटिलिटी पेज खुल के आता है। यहाँ पर हमको CBS पेज में जाना है। CBS ओपन होने के बाद आपको कैश विड्रॉल में जाना है। कैश विड्रॉल में आपको अकाउंट नंबर टाइप करना है, जिस अकाउंट से विड्रॉल करना है। उसके बाद सर्च पे क्लिक करें। सर्च पे क्लिक करने के बाद उसकी डिटेल आ जाएगी। फिर सिग्नेचर पे क्लिक करें और यहाँ पर सिग्नेचर मैच नहीं हो रहा है तो प्रोसीड्यूरल पे क्लिक करके आगे बढ़े। फिर यहाँ पर आप कितना विड्रॉल लेना चाहते हैं वह अमाउंट टाइप करें और फिर से एक बार अच्छे से चेक कर लीजिए कि सही डिटेल है, मतलब सही अकाउंट से विड्रॉल हो रहा। फिर इनिशियल ट्रांजैक्शन पे क्लिक करें। उसके बाद कंफर्मेशन पेज आता है, येस पे क्लिक करें। येस पे क्लिक करने के बाद आपका ट्रांजैक्शन सक्सेस हो जाता है और ये इस प्रकार इसका स्टेटस शो होता है, ट्रांजैक्शन आईडी वगैरह दिखा देगा। फिर आपका कितना विड्रॉल हुआ और कितना बचा है अकाउंट में, सारी चीज़ें यहाँ पर बता देगा। चाहे तो आप इसका प्रिंट आउट भी ले सकते हैं। तो मैं आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, कमेंट और अपने जीडीएस साथियों के साथ शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।